नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी चैनल घ्रलक्षमी में आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ अक्षे तिर्तिया पर करें ये चार आसान काम धन, वंश, सुक, सम्रिधी से भर जाएगा घर पर नहीं रहेगी कोई पित्रदोश अक्षे तिर्तिया का पावन पर्व 22 अप्रेल को है अक्षे तिर्तिया के दिन तीर्थ इस्तान करने से पाप मिठते हैं और अक्षे पुन्य की प्राप्ती होती है अक्षे तिर्तिया को किये गए मांगली कारियों का फल पूरे जीवन भर साथ रहता है उसमें कभी कोई कमी नहीं होती है उस फल से आपको अगले जन्म का भाग्य भी तै होता है अक्षे तिर्तिया की कथा में इसका वर्णन मिलता है अक्षे तिर्तिया का अर्थ है वह तिर्तिया तिथी जिसका कभी शैना हो अक्षे तिर्तिया के दिन हर व्यक्ति को ये चार कार्य अवश्य करना चाहिए इससे उसके धन, सम्पत्ति, वंश, सुक और सम्रिधी में बड़ोतरी होती है और पित्र दोस से भी मुक्ती मिलती है अक्षे तिर्तिया पर करें जरूर ये चार काम एक, सोना या जोंखरीदना आक्षे तिर्तिया वाले दिन आपके पास रुपे है तो सोना जरूर खरीदे सोने को धन लक्ष्मी माना जाता है यदि सोना नहीं खरीद सकते हैं तो जोंखरीद ले जोंखो भगवान विश्णु का प्रतीक मानते हैं उसका उप्योग पूजा मैं करें, इससे आप पर माता लक्षमी प्रसन्न होगी, पूरे परिवार की बरकत होगी. नमबर दो है लक्ष्मी गणेश और कुबेर की पूजा अक्षे तित्या को माता लक्ष्मी गणेश जी और धनपती कुबेर की पूजा की जाती है माता लक्ष्मी के साथ गणेश जी की पूजा करते हैं ताकि धन इस्तिर रहे कुबेर की पूजा करने से इस्थाई धनसंपती की प्राप्ती होती है कुबेर धनपती है, उनके पास अथा धन का भंडार है भगवान शिव ने उनको धनपती होने का वर्दान दिया था अक्षे तिर्तिया के दिन किये गए कार्य काफल अक्षे रहता है इसलिए अक्षे तिर्तिया पर इस्थान के बाद पितरों की पूजा करें, उनको जल से तरपंडे, उनके लिए आप श्राद या पिंडदान भी कर सकते हैं इससे आपके पितर हमेशे त्रिप्त और खुश रहेंगे, वे आपको सुखी जीवन का आशिरवाद दिनगे, जिससे आपके वन्स की वृद्धी होगी पितर दोस्त से मुक्ती के लिए अक्षे तिर्तिया अच्छा अवसर है अक्षे तिर्तिया के अवसर पर इसनान के बाद दान करने का विधान है ऐसा करने से अक्षि पुन्य की प्राप्ति होती है और आशिरवाद भी मिलता है आप अपने सामर्थि के अनुसरा गरीब ब्रहमनों को वस्त्र अन्न फल आदी का दान करें और दक्षिना दे कर विधा करें वे प्रसन होकर आपको आशिरवाद देंगे दोस्तों इसी के साथ जानते हैं अक्षे तिर्तिया पूजा मोहरत अक्षे तिर्तिया को पूजा का शुब मोहरत सुबह 7.59 मिनट से 2 पहर 12.20 मिनट तक का है इस समय में आप माता लक्षमी भगवान गनेश और कुबेर की पूजा करके लाप प्राप्त कर सकते हैं तो दोस्तों कैसी लगी आपको मेरी ये जानकारी कामेंट करके जरूर बताईए और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे धन्यवाद